हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो चलिए आज बनाते हैं सिम्ला मिर्च की मसालेदार टेस्टी सी सबची वह भी सिर्फ पांच मिनट में बहुत ही असान है इसको बनाना और बहुत टेस्टी बनती है तो फ्रेंट्स ज पतला पतला कट किया है इसी के साथ एक बड़े सा इसका प्याज जिसको की लंबाई में ही कट किया है पतला पतला ही इसको भी कट करेंगे अब यहां पे आधा कब मैंने डाल दिया है पनीर अगर आपको पनीर नहीं डालना है नहीं है पनीर अभी घर पे तो आप स्किप कर कर सकते है पनीर को और यहां पर तीनचार कली लसुन की मैंने ले लिए जिसको की क्रस्ट कर लिया है और अब यहां पर आधा चमज से डाल देंगे कसमिली लाल-मिर्ज का साथी आधा चमज डाल देंगे हल्दी पाउडर का सब्चू के क्वाइटिति आप अपने हिसाब से कम जादा कर सकते हैं आदा चोटी चमच कर मसाला डाला है और एक चमच से डाल दिया है भुना हुआ धनिया जीरा का पाउडर इसी के साथ यहां पे आधा कप में डाल रही हूं भुनी भी मुंफली जिसको की दरदरा सा मिक्सी में पीस लिया है और अब सारी चीजों को हमने मिला देंगे मिलाने के बाद इसको हम 10 मिनट के लिए साइड में रखतेंगे ताकि सब्जियां अच्छे से मेरिनेट हो जाए तो फ्रेंट्स बहुत ही असान सी रेसिपी है और यह बहुत जल्दी से बन जाती है और बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनती है तो इसे आप एक बनाएंगे ना तो बार बार बनाना पसंद करेंगे तो चलिए अब यहां पर एक पैन में मैंने एक बड़ी चब मसे तेल डाल दिया है और उसी के साद आधा चमच जीरा डाला है आधा चमच सफेद वाली तिल और तीन-चार करी लहसुन की चिसको की मैंने छोटा-छोटा तुकड़ों में कट कर लिया है इसको हम एक मिनट के लिए भून लेते हैं और अब यहां पर थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे अगर आपके पास फ्रेश मेथी है ना तो मेथी के पत्ते आप भूभी डाल सकते हैं नहीं तो कसूरी मेथी ज़रूर से डाल लिएगा औ सब्चियों का वह हम इसमें आइड कर देते हैं और इसको इसमें डालने के बाद अच्छे से इसको मिलाना है मिलाने के बाद हमने बस इसमें थोड़ा सा दूद डाल देना है उसके बाद इसको ठक के पका लेना है जब तक कि हमारी सब्चियां अच्छे से पाकनी जाती तो सब्जी आराम से पक के तयार हो जाती है थोड़ा सा यहां पर पानी मैंने और एड़ कर दिया है और आप इसको ढग देते हैं तो यहां पर सब्जी को पकते वे 5-7 मिनिट हो गए हैं देखिए सब्जी हमारी बहुत अच्छे से पक चुकी है सारी चीज अच्छे से पक गई ह अब यहां इसमें थोड़ा सा पारी कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से इसको मिला देंगे और यह सब्जी सिम्ला मिर्ज की बहुत ही टेस्टी सी बन के तयार है आप इसे गर्मा गर्म रोटी पराठे या फिर चावल किसी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं बच इस वीडियो को लाइक जरूर से कीचेगा चैनल पर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए गा और साथ के साथ रेसिपी को भी जरूर से से कीजिएगा और बगल में लगी बैल आइकन को जरूर से दबा दीजिएगा ताकि आने वाली मेरी बह बहुत बहुत धन्यवाद